तो आज की वीडियो में दोस्तों हम डिसकस करेंगे कि जो पॉपुलर मॉबाइल कंपनीज हैं इनके जो फ्लैक्शिफ फून है, हाई एंड फून है वो कौन-कौन से हैं और इनकी मैं स्पैसिफिकेशन आपको बताऊंगा और कब-कब ये लांच हुए ये भी मैं आपको बत आउंगा और वीडियो दोस्तों काफी इंट्रेस्टिंग होने माली है इससे पहले आपने सब्क्राइब नहीं किया तो सब्क्राइब भी कर दें और बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके आल पर क्लिक कर दें तो चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ सबसे पहले सैमसंग क बात करते हैं Samsung का इस टाम flagship phone Samsung Galaxy S21 Ultra 5G है जिसे Samsung ने January 2021 में launch किया है इसमें दोस्तों आपको Samsung का Exynos 1200 chipset देखने को मिलता है जो एक flagship chipset है और जो इसका US variant है उसमें आपको Snapdragon 888 5G देखने को मिलता है Dynamic AMOLED display आपको मिलता है दोस्तों 120 Hz के refresh rate के साथ 1440 pixel की resolution और 6.8 inch का इसका display है 5000 MHz की battery है बैक पे आपको quad camera setup देखने को मिलता है जिसमें main sensor 108 megapixel का है 10 megapixel का periscope telephoto है और 10 megapixel का telephoto lens है और 12 megapixel का ultra wide lens है और 4K video recording भी ये करता है front की बात करें तो front पे आपको 40 megapixel का एक selfie camera देखने को मिलता है in display fingerprint है इसमें S21 Ultra 12 GB और 16 GB RAM में भी आता है storage variant में इसमें आपको 128 GB का variant है 256 GB का variant है और 512 GB का भी variant है और इसमें आपको 25 Watt की fast charging देखने को मिलती है तो ये दोस्तों Samsung का स्टेम flagship phone है दूसरे नमबर पे दोस्तों Huawei की बात करते है Huawei का flagship phone Huawei Mate 40 Pro Plus है इसमें आपको chipset Kirin 9000 5G देखने को मिलता है OLED डिस्पले देखने को मिलता है 90 Hz के refresh rate के साथ 6.76 इंच की इसकी screen है 4400 mAh की इसमें आपको battery देखने को मिलती है 8 GB और 12 GB RAM के साथ ही आता है 256 GB इसकी storage है back में आपको quad camera setup देखने को मिलता है जिसमें main sensor 50 MP का है 12 MP का telephoto lens है और 8 MP का periscope telephoto है और 20 MP का ultra wide lens देखने को मिलता है और के video recording भी ये करेगा selfie camera आपको इसमें 13 MP का देखने को मिलता है 66 बार की fast charging है इसमें और ये काफी unique phone है Huawei का तीसरे नमबर पे दोस्तों हम बात करते हैं Xiaomi के flagship phone की Xiaomi का flagship phone MI 11 Ultra है इसमें आपको chipset Snapdragon 888 5G देखने को मिलता है AMOLED डिस्पले 120 Hz के refresh rate के साथ 8 GB और 12 GB RAM में ये phone आता है 256 GB और 512 GB storage variant के साथ ये phone आता है back पे आपको triple camera setup देखने को मिलता है जिसमें main sensor 50 MP का है 48 MP का periscope telephoto है 48 MP का ultra wide sensor है और 8 के video recording भी ये करता है 24 frame पर second पे front पे आपको 20 MP 1080 P की resolution के साथ camera देखने को मिलता है इसके इलावा 5000 MP की बैटरी है fast charging आपको 67 Watt की देखने को मिलती है तो ये Xiaomi का flagship phone है सबसे high end phone है Xiaomi का इस time चोथे नमबर पे दोस्तों बात करते हैं Realme की Realme का flagship phone Realme GT है जिसमें आपको again Snapdragon 888 5G देखने को मिलता है Super AMOLED 120 Hz के refresh rate के साथ इसका display है 1080p इसकी resolution है display की और size इसका 6.43 inch है back पे इसकी triple camera setup है जिसमें main camera Johnson megapixel का है 8 megapixel का ultra wide है और 2 megapixel का macro camera आपको देखने को मिलता है front पे इसकी 16 megapixel 1080p की resolution के साथ camera आता है 8 GB और 12 GB RAM के साथ ये phone आता है और storage variant इसमें आपको 128 GB का देखने को मिलता है और दूसरा 256 GB है इसके लावा दोस्तों इसमें 45 mAh की battery है और पैंसर वार्ड की आपको fast charging देखने को मिलती है तो ये Realme का flagship phone है आगे बात करते हैं दोस्तों OnePlus के flagship phone की OnePlus का flagship phone OnePlus 9 Pro है जिसको OnePlus ने March 2021 में launch किया है और ये वाकी में बड़ा एक premium phone है OnePlus दोस्तों एक ऐसा brand है जिसमें अपनी शुरुआत में जो flagship specification होती है उनको थोड़ी दूसरों की निस्बत थोड़ी कम price में प्रोवाइड किया है अपने customers को और इन्होंने flagship phone से ही अपनी entry की higher OnePlus 9 Pro में दोस्तों आपको chipset snapdragon 888 5G देखने को मिलता है fluid AMOLED display 1440 pixel की resolution के साथ और 120 Hz के refresh rate के साथ इसकी screen का size 6.67 inch है back पे दोस्तों इसकी quad camera setup है जिसमें main sensor 48 megapixel का है 8 megapixel का telephoto है 15 megapixel का ultra wide है और 2 megapixel का monochrome lens देखने को मिलता है आपको और इसकी front पे आपको 16 megapixel का एक selfie camera देखने को मिलता है इसके लावा 8 GB और 12 GB RAM के साथ ये phone आता है storage variant में इसका एक variant 118 GB है और दूसरा 256 GB है इसके लावा दोस्तों 45 mAh इसकी battery है और 65 Watt की fast charging के साथ ये phone आता है और OnePlus 9 Pro OnePlus का flagship phone है इस time आगे बात करते हैं दोस्तों वीवो के flagship phone की वीवो का flagship phone वीवो X60 Pro Plus है इसमें भी दोस्तों आपको Snapdragon 888 5G chipset देखने को मिलता है Super AMOLED डिस्पले 120 Hz के refresh rate के साथ 1080p इसकी resolution है और 6.56 इसकी size है डिस्पले की 8 GB और 128 GB variant और 12 GB 256 GB variant के साथ ये phone आता है बैक पे आपको quad camera setup देखने को मिलता है जिसमें main camera 50 map इक्सल का है 8 map इक्सल का periscope टेली फोटो है 32 map इक्सल का टेली फोटो लेंज है और 48 map इक्सल का अल्टरा वाइड लेंज है यानि camera की तरफ से तरह ये phone beast है इस phone की दोस्तों खास बात ही है कि इसमें जो लेंज दिये गए है वो जैसा आप्टिक्स ने दिये है जो कभी Nokia में दिया करता था और ये काफी ज्यादा यूनीक है और दोस्तों 8 के वीडियो भी रिकार्ड करता है 30 frame पर second पे फ्रेंट पे आपको 32 map इक्सल का एक selfie camera देखने को मिलता है और ये फ्रेंट से 4 के वीडियो भी रिकार्डिंग करता है 8 GB, 12 GB और 16 GB RAM में ये फोन आता है और स्टोरेज इसमें 256 GB और 512 GB भी आती है डिस्पले दोस्तों इसमें LTPO AMOLED देखने को मिलता है आपको 6.7 इंच का साइज है 120 Hz रिफ्रेश रेट है और 1440 पिक्सल की इसकी रेजुलिशन है बैडरी दोस्तों इसमें 45 में अच है और पैंसर वार्ड की आपको फास चार्जिंग इसमें देखने को मिलती है और ये वीवो का इस टैम फ्लैक्शिक फून है आगर में दोस्तों बात कर लेते हैं एपल की एपल का इस टैम हाई एंड फून है आईपून 12 प्रो मैक्श इसमें दोस्तों आपको चिपसेट एपल का A14 बायोनिक देखने को मिलता है जो कि इस टैम वल्ड का नंबर वन चिपसेट है मुबाइल इंडस्ट्री में वल एड़ी दोस्तों इसमें डिस्प्ले है 1284 पिक्सल की रेजुलिशन के साथ और 6.7 इंच इसके डिस्प्ले का साइज है बैक पे दोस्तों इसकी ट्रिपल कैमरा सेटप है जिसमें 12 मैकल का मीन सेंसर है 12 मैपिक्सल का टैली फोटो लेंज है और 12 मैपिक्सल का अल्टरा वाइड लेंज है और 4K वीडियो रिकार्डिंग भी ये करता है आईफून 12 प्रू मैप्रेंट पे भी दोस्तों इसकी 12 मैपिक्सल का एक वाइड कैमरा है जो के 4K वीडियो रिकार्डिंग भी करता है इसके लावा बैटरी दोस्ते इसकी 3687 mAh है और 20W की फास चार्जिंग इसके साथ आपको देखने को मिलती है तो दोस्तो यही थी वीडियो यही के सारे flagship phone जो popular companies है इस टाइम तो आपको कैसी लगी है वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और सबस्क्राइब वगरा जरूर कर दें और बैल नोटिफिकेशन ओन कर दें आल पे क्लिक कर दें तागे जब भी मैं फ्यूचर में नई वीडियो अपलोड करूं तो आपको टाइम टाइम नोटिफिकेशन मिल जाए तो मिलते हैं नाक्स वीडियो में तब तक के लिए लापीस